एक तरफ भारत विश्व के स्तर पर सूपर पावर बनने का यदी सपना देखता है तो उसी को पूरा करने में एक जो बादा आती है वह है देश की गरीबी देश की गरीबी को मिटाने काम देश के प्रधान मंतरी और राजों के मुखे मंतरी करते ही है परन्तु दिल्ली में गरीबी मिटाने के नाम पर क्या गरीबों को मिटाया जा रहा है यही सवाल लेकर मैं आयूश शर्मा सुराज मीडिया नेटवर्क की तरफ से हम आ पहुँचे हैं कनोट प्लेस के प्राचीन श्री हनुमान मंदर के सामने यहाँ पर जो घटना सुनने में आई है वह यह है कि दिल्ली की जो निगम है उन्होंने ये फैसला लिया है कि कनोट प्लेस को जो बेगर्स हैं भिखशुक जो लोग है घरीब तपके के लोग उनसे मुक्त कराया जाएगा इन लोग को यहाँ से हटा दिया जाएगा पर बड़ा सवाल ये उड़ता है कि इनको कहां हटाया जाएगा क्या इन लोग को नौकरी दी जाएगी इन लोग को आपके और मेरी तरह एक संपन जिंदगी जीने के लिए कुछ कारे दिया जाएगा इनको कहां पर विस्थापित किया जाएगा अगर इनको सडकों से हटाया जा रहा है यही सडक इन लोगों का आशियाना है यही आसमान इनकी छथ है और यही जमीन इनका घर है यदि इन लोगों को यहां से हटा दिया जाता है तो यह लोग कहां जाएंगे इसी सवाल को लेकर आये चलते हैं और लोगों से चर्चा करते हैं इसी विशे पर दिल्ली की निगम के द्वारा एक नुनियती लाई जा रही है जिसमें कहा जा रहा है यहां पर जो लोग बैठे हो यह जो मांग कर खा रहे हैं जो भिक्षुक लोग हैं जो अपना गुसर बसर भीक मांग करें उनको यहां से हटा दिया जाएगा क्या विचार है इस पर बाइदेगो सब उम्मीत में आते हैं बाबा कि सारे पर जो कोई मिलना तो खाले दे मिले नहीं मिले दो लेकिन अच्छो दक्का ही मिलना सब को लेकि अगर हटा दिया जाता है तो उसके बाद कुछ सुविद्या तो मिली जणी है मिले नहीं आपकी आप लागा यहां पर द्हार फैसला लिया गया था on लोग बीख मांग करते हैं प्रतिय दिन कमाते खाते हैं तो यह वाला दिया है साफसफाई चाहीं आपके क्या विछान één को रही है उनका काम एंभी काम दे के साफ़सफाई का उन्हीं मुद्दा पैसे दीजिए वह अभी। खुल के दिजा है ना उनको यही काम दिया जाए उसको चरी बात कहीं कि इन लोंको यदि आंसे हटाया जा रहा है तो इनको क्या ऐसा किया जाए जिसकी वज़े से ये लोग कहीं और जाकर भी भीक मांगने पर मजबूर ना हो इन लोग कोई काम खोल कर दिया जा सकता है, साफ सफाई का काम, कोई भी मिनिमम काम इन लोग को दिया जा सकता है क्योंकि हमें समस्या का समाधान करना है हटाना समस्या का समाधान नहीं है इनको विस्थापित करना किसी अच्छी जगा पर वही समस्या का समाधान बनकर उभर सकता है पहते हैं इस पर आपके क्या बिचार विट है भी यहां घूाइब हाँ बिल्कुल जिसे इनका गरीबों का भी दोको धार हो जाए और अपना सही रहेगा इसके साब से मांगना नहीं चाहता सब यहां मजबूरी से बैठे हुए तो हटाने से यह मतलब नहीं कि इनको मतलब कुछ ऐसी जगह इनका बना बना दी जाए प्लिए पूरे सिस्थम को निगम है उनके दोरह यह फैसला लिया गया है कि जो लोग यहां पर बीख मांग कर बैठे हैं जो बैठे रहते हैं लोग इन लोगो को हाटा दिया जाए इस पर किया विजा रहा है क्योंकि प्रूब्रम बड़े करते हैं दूसरा कि इसने बड़े मंदर ने की जगह Fayakंए माले अपने ही काम में फेल हो रहा है और दूसरों को फटाने में लाख हो is anे जैसे दो क्या होग rằng साफ सफाई को लेकर यहां पर आपको क्या साफ सफाई की वेवस्ता है यहां मैं आपको दिखाना चाहूंगा यहीं हम हनुमान मंदर के साइड में कॉनौट प्लेस में आप देख सकते हैं पीछे कैसे यह लोग यहीं पर रहने को मजबूर हैं दिल्ली की ठंड में भी यहीं लोग के पास कहने के लिए अपने मकान जैसा कुछ भी नहीं है नहीं लोग के सर पर च्छत है किसी प्रकार का आश्रय नहीं से भी नहीं दिया जाता ऐसे में भी यदि एसी कोई नीति आती है जो इन लोग को यहां से हटाने की बात करती है तो वह बहुत ही गलत चीज होग कि यहीं पर ये लोग मांग कर खाने को मजबूर है ऐसे ही हमारे एक दरशक ने बहुत अच्छी बात कही थी कि इसको अगर कोई मांग कर खा रहा है तो वह मजबूर है मांग कर खाना किसी को भी अच्छा नहीं लगता मांगना हाथ फैलाना एक शर्मनाक विशे होता है लोग अगर मदद नहीं भी कर सकते तो हम निगम से सबसे पहले तो यही दर्खास करेंगे कि इन लोगों यहां से अगर आप हटा रहे हैं तो विस्थापित करें अन्यता बल पूरवक लोगों को यहां से ना हटाया जाए मैं आपको दिखाना चाहूँगा कितनी दैनी है यहां पर स्थिती है लोगों की और पूरे हनुमान मंदर के पास हम देखे तो सो देड़ सो की संख्या में लोग यहां पर मौजूद होंगे जो ऐसे ही यहां पर रहने को मजबूर है कई लोग इसे से विकलांग है वृद है बच्चे है जो यहां पर रह रहे हैं जिनका के इकलौता जो सहारा है यही है कि मंदर में जो दरशनार्थी आते हैं उनके से मांग कर खानने को जो इनको मिल जाता है कोई पैसे दे देता है कोई कुछ खाने के लिए देता है, दान पुर्णे कर देता है, उनसे मांग कर खाना ही, इकलोता इन लोगों को यहाँ पर जीवन ग्यापन करने का एक उपाय है तो स्वराज मीडिया की टीम आपसे जानना चाहेगी कि क्या इन लोगों को यहाँ से हटाया जाना चाहिए या नहीं और हटाया जाये तो इनको कहां पर विस्थापित किया जाना चाहिए कमेंट बॉक्स में अपनी राहे जरूर बताएं वीडियो को लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले कैमरा मैं अमन पांडे के साथ मैं आयूश शर्मा और आप देख रहे थे स्वराज मीडिया नेटवर्क